नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृतार इंग्लेंड के खिलाफ तीन मैचों की वंडे सीरीज के लिए टीम इंडिया महराश्ट के पूने पहुँच चुकी है पूने के M.C.A. स्टेडियम में 23 से 28 मार्च के बीच तीन वंडे मुकाबले खेले जाएंगे विराट कोली की सेना की महमान नवाजी में कोई कसर ना रहे ऐसे में उन्हें शेहर के बेहद लग्जरी होटल में ठहराए गया है मैच से ठीक एक दिन पहले हम आपको बताएंगे की टीम इंडिया को किस होटल में ठहराए गया है और क्या-क्या फैसिलिटीज उन्हें दी जा रही है भारतिय क्रिकेट टीम फाइव स्टार होटल कोराड पूने में ठहरी हुई है ये होटल संग मवाडी इलाके के मंगलदास रोड पर है बाहर से दिखने में इसका नजारा बेहद शांदार है इस होटल में हर तरह के लगशरी रूम है जिसमें प्रेजिदेंशल सूट, एक्जिकेटिव रूम शामिल है जिसमें कई तरह के सर्विसिज दी जाती है एहमदबाद की तरह पूरे के होटेल कोराड में भी बायो बबल सिस्टम से टीम को गुजरना होगा इस सिस्टम के चलते खिलाडी अपनी मर्जी से यहां से बाहर नहीं जा सकते हैं इसी बात को ध्यान में रखते हुए होटेल ने विशेश व्यवस्था की है वहीं कमरों के अंदर बच्चों के खेलने के लिए भी अनेंजमेंट्स किये गए है भारत इंगलेंड के बीच वन डे सीरीज बिना दर्शकों के खेली जाएगी कोरोना के दुबारा पैर पसांडने के बाद बी सी सी आई ने ये फैसला लिया है तो आपको कैसा लगा टीम इंडिया का ये लग्जरी होटेल अपनी राए देकर हमें जरूर बताए और साथी साथ हमारी इस खबर को लाइक करना बिलकुल ना खुले झाल